इसलामबाद न्यू इंटरनेशनल एरपोर्ट के करीब आपको मिल रहे हैं पांच मर्ला के लगजरी विलाज इंस्टॉल्मेट के उपर आप ये विलाज किस तरहां से हासिल कर सकते हैं और इसकी एक्जेक्ट लोकेशन कहां पर आ रही है ये सारी डीटेल आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ हमारे साथ रही है बिसमिल्ला रह्मान रही हैं असलाम अलेकूम भी और मैं हूँ आमना अली और आप मुझे देख रहे हैं इंपायर जोन के सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म से जैसे के आज वीडियो के स्टार्ट में मैंने आपको बताया है कि हम पांच मर्ला विलास के हवाले से बात करेंगे और वो उसकी recursion क्या है उसकी क्या registration कॉस्ट है आप किस तरह से ले सकते हैं सारी डीटेल्स बताऊँगी लेकिन उस से पहले अगर आप हमारे इस चैनल को देख रहे हैं मैं यह कहना चाहूंगी के रिसेंटली हमने एक और प्रोजेक्ट के हवाले से भी एक विलास की वीडियो बनाई थी जो के बहुत सारी हमारे पास उसके उपर क्योरीज आरी थी लोग उसमें बुकिंग करवाना चाहरे थे लेकिन अनफर्चनेटली वह सारे के सारे सोर्ड और आज वह फायदे में है और वही लोग अब जब उसकी डिमांड करते हैं तो हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल नहीं है कि हम उनको बुकिंग दे सके इसी चीज़ को देखते हुए हमने मज़ीद इसके उपर वरकिंग करके आपके लिए जो है ऑप्शन देखे और उसमें हमारे पास एक जबरतस ऑप्शन जो हमें नजर आया वो इसलामबाद इंटरनेशनल एरपोर्ट से सिर्फ 10 मिनिट के मुसाफिक पे जो साइटी बन रही है सेवन मुंडर सिटी के नाम से मैंने रिसेंट्ली उसके प्लॉट्स के हवाले से भी एक वीडियो बनाई थी कि जो इन विलास को अवेल करते हैं आप इसमें बुकिंग करवाते हैं तो आने वाले टाइम में ये भी उसी तरह से बहुत खुबसूर्ती के साथ त्यार होने वाले हैं और विलास की जो एक खास बात होती है किसी भी प्रॉजेक्ट के ये जो विलास होते हैं ये सुसाइटी हमे सारा कुछ जो भी चीज़ें हैं सारी सुसाइटी ने खुद ही लेनी हैं खुद ही अरेंज करनी है और अच्छे मिटेरियल के साथ अच्छे डिजाइन के साथ आपको बना की तैयार चीज़ आपके हैंड़ोव करते हैं और आप अराम से उसको जो है या खुद शिफ्त हो खुद आप उसमें रहना चाहें तब भी एक बेतरीन उप्शन होता है अगर आप उसको रेंटल वैल्यू उसकी बड़ी अच्छी होती है आप उसको रेंट आउट करें तब भी आपको उसका जो है अच्छा आप उस पे जो है वो अर्निंग कर सकते हैं सेवनडर सिटी मैंने आपको बताया लोकेशन मैंने इसकी पहले भी आपको बताई कि आप फत्र जंग इंटर्चेंज से इसको जो है अक्सेस कर सकते हैं और बहुत ही जो है वो तैन मिनिट्स की इसकी जो है वो मुसाफ़त है आप इसको एजीली अप्रोच कर सकते हैं इसकी इसका मैं आपको बताती हूं कि पांच मरला का जो यह विला है यह आपको कितना इसकी टोटल रिजिस्टेशन कास्ट आ रही है किस पैटन के साथ आपने इसकी पेमिन्ट करनी है और आप किस तरह से इसको इसका पुजेशन हासिल कर सकते हैं सबसे पहले मैं आपको इसकी प करोड़ 25 साथ मरला की 1 करोड़ 75 लाख और आपको 10 मरला विला जो है वो मिल रहा है दो करोड़ पचास लाद अगर मैं इसकी जू पे करनी है पांच मरला की वह है आपने 25 लाच इसकी डाउंपेमिंट है यह पर कंफरमेशन आप आपने पे करनी है 12,50,000 इसके बाद monthly installments आपकी जो है वो बन रही है 150,000 आपकी महाना किस्त है जो के आपकी 36 महाना किस्ते हैं ये आपका टोटल 54,00,000 रुपया जो है ये बन जाता है फिर half yearly एक installment जो आपने पे करनी है शश्माही किस्त ये दोनों installments compulsory होती है आपने monthly installment भी पे करनी होती है आपने शश्माही किस्त भी पे करनी होती है half yearly installment इसके बन रही है 4,50,000 ये जए 6 total installments बनेंगे आपकी और possession के टाइब में पे आपने 6,50,000 पे करना है और ये total आपका क्लियर हो जाएगा amount आपकी clear हो जाएगी एक करोड 25 लाग साथ मरला की booking की जो down payment है वो है आपकी 35 लाग 17,50,000 इसकी confirmation दो लाग 15,000 इसकी महाना किस्त और 6,25,000 इसकी शश्माही किस्त possession के टाइम पे आपने 7,60,000 पे करना है एक करोड 75 लाग आपका पूरा हो जाता है इसके साथ आपने 10 मरला अगर आप विला बुक करवाते हैं डाउन पेमिंट आपने करनी है 50 लाग फिर आपने confirmation इसकी करनी है आप 25,000 पिर आपकी इसकी जो महाना किस्त बनती है वो 3,000,000 और आपकी शश्माही किस्त 9,000,000 पे पे करना है धाई करोड का ये 10 मरला पिलास ये तीन आप्शिंस बेहतरी लोकेशन आलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ इसकी खसूसियात आपको बता चुकी हूँ बैस इसका आप इसको बुक करवा सकते हैं अपने लिए और अनने वाले टाइम में ये उसी तरह से जब रडी हो जाएगा तो इसकी वी वर्थ एंड वैल्यू जो है वो डबल ट्रिपल हो जाएगी तो आप इसकी बुकिंग करवाने के लिए हमसे रापता कर सकते हैं उसके वीडियो में इतना ही नेक्स रुडियो तक के लिए मुझे दीजिये अजासत अलाहाफिस